सुप्रभात प्यारे बच्चों। हिंदी ई शिक्षण के माध्यम से पिछली कड़ी में आपने पाठ्यपुस्तक कोकिला के पाठ सत्रह, फूल कविता का सस्वर वाचन किया था। बच्चों, इस कविता के द्वारा फूलों की विशेषता को बताया गया था। आइए, आज हम इस कविता के प्रश्न उत्तर व अभ्यास कार्य करते हैं। पाठ सत्रह, फूल। अभ्यास कार्य में सबसे पहले हम करेंगे कठिन शब्द। पहला शब्द है खुश, न्यारे, मधुर, रंग बिरंगे, खुशबू, कोमल। कठिन शब्दों का अभ्यास करते समय बच्चों, मात्राओं का विशेष ध्यान रखना है। अब हम करेंगे शब्दार्थ। पहला शब्द है बच्चों, खुश। खुश का अर्थ है प्रसन्न। अगला शब्द है मधुर। मधुर का अर्थ है मीठी। अगला शब्द है खुशबू। खुशबू का अर्थ है महक। कोमल, मुलायम, गगन, आकाश, प्यारे, मन को भाने वाले, यानी मन को अच्छा लगने वाले। अब हम करेंगे नीचे दिए गए प्रश्नों के मौखिक उत्तर दीजिए। पहला प्रश्न है बच्चों, हमारे फूल कैसे हैं? उत्तर है बच्चों, हमारे फूल रंग बिरंगे हैं। दूसरा प्रश्न है, फूल हमें क्या देते हैं और बदले में क्या लेते हैं? उत्तर है, फूल हमें मीठी खुशबू देते हैं और बदले में कुछ नहीं लेते हैं। अगला प्रश्न है, फूल हमें कब कोमल लगते हैं? उत्तर है, जब हम फूलों को छूते हैं तब फूल हमें कोमल लगते हैं। चलिए बच्चों, अब करते हैं रिक्त स्थान भरकर कविता का छंद यानी स्टेंजा पूरा कीजिए। रंग बिरंगे डैश, रंग बिरंगे प्यारे प्यारे, डैश न्यारे न्यारे, तरह तरह के न्यारे न्यारे। इन्हें देखकर डैश, इन्हें देखकर हम खुश होते, डैश साथ हमारे, ये खुश होते साथ हमारे, डैश फूल हमारे, रंग बिरंगे फूल हमारे।
रंग बिरंगे प्यारे प्यारे, तरह तरह के न्यारे न्यारे, इन्हें देखकर हम खुश होते, ये खुश होते साथ हमारे, रंग बिरंगे फूल हमारे। चलिए अब करते हैं नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर एक दो शब्दों में दीजिए। पहला प्रश्न है, हम किन्हें देखकर खुश होते हैं? किन्हें देखकर खुश होते हैं? फूलों को। फूल हमें कैसे लगते हैं? कैसे लगते हैं बच्चों? प्यारे। गगन के तारे किन्हें कहा गया है? किन्हें कहा गया है बच्चों? खिले हुए फूलों को। तो बच्चों, आशा है आपको यह पाठ अच्छे से समझ आ गया होगा। तो बच्चों, शब्दार्थ, कठिन शब्द व मौखिक प्रश्न उत्तर अपनी लेखन पुस्तिका यानी कॉपी में करने हैं तथा बाकी अभ्यास कार्य पाठ्य पुस्तक कोकिला में करना है। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें।